Hello everyone, आप देख रहे हैं वोबोट चेनल और इस चेनल पे आप सभी का स्वागत है आज का हमारा टोपिक है टाइपस ओफ वीविंग तो स्टार्ट करने से पहले, अगर अब हमारे इस वोबोट चेनल पे नए हो तो इसे सब्सक्रेब करना ना बुले तो friends, let's start टाइपस ओफ वीविंग समझने से पहले, टेक्स्टैल में वीविंग क्या है वो जान लेते हैं अगर मैं आपको simple example के साथ समझाओ, तो पहले के जमानी में आपने देखा होगा कि दादी मा अपने free time में धागे बुनके कुछ न कुछ बनाती रहती थी, तो इसे वीविंग करते हैं वीविंग मतलब कपड़ की बुनाई तो इस example से हम इतना कह सकते हैं, कि धागे बुनके कपड़ा बनेने की process को वीविंग करते हैं टेक स्टाइल में कपड़ा और यूकें से फ्रेविंग बनाने के लिए चोधागे यूज होते हैं उसे यान कहते हैं और आप उसे thread भी कर सकते हो तो अगर आप जैकार मशीन में वीविंग करके कपड़ा बनाना चाहते हो तो आपको एटलिस दो यान चाहिए फर्स्ट वर्टिकल यान जो सीधा चलेगा और सेकंड होरिजन्टल यान जो आड़ा चलेगा यहाँ पर होरिजन्टल यान को वेफ्ट कहते हैं और वर्टिकल यान को वार्प कहते हैं तो ये warp and weft को अलग-अलग एंगल से बुनके different style का हम कपड़ा बना सकते हैं तो चलिए weaving के कुछ basic types देख लेते हैं मैं इस वीडियो में आपको total 10 basic weaving types explain करूँगा तो उसमें से first है plain view, second basket view, third z-twill, fourth s-twill, fifth satin view, sixth diamond view, seventh herringbone view, eighth diaper view, ninth wavy twill and last tenth honeycomb view तो friends, इन सारे types of weaving में से हमारा first view है plain view, ये बहुत ही simple और basic weaving types है क्योंकि mostly कपड़ा बनाने के लिए इसी weave का use होता है, ये one up and one down के हिसाब से बुना जाता है और ये plain view से बुना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह से दिखता है अब हमारा next weaving type है basket view friends, ए view plain view का ही variation है, ये two up and two down के style से बुना जाता है basket view से बुना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह से दिखता है, और ये कपड़ा plain view से ज्यादा flexible होता है next weaving type है z wheel view, अगर आपको कपड़े में cross line वाली effect लानी हो तो z wheel का use होता है ये view one up three down के style से बुना जाता है, यहाँ पर weaving में z pattern के हिसाब से cross line बनती है इसलिए इस view को z wheel कहते हैं, और z wheel से बुनावा कपड़ा कुछ इस तरह दिखता है normally trouser and denim, jeans और shirt का कपड़ा बनाने के लिए इस view का use होता है next weaving type है z wheel view, अगेइन आपको cross line वाली effect से कपड़ा बनाना है तो z wheel का भी use कर सकते हो लेकिन इस कपड़े में z wheel से reverse direction में cross line दिखेगी यहाँ पर weaving में z pattern के हिसाब से cross line बनती है, इस लिए इस view को z wheel कहते है अगर किसी कपड़े में इस तरह की cross line दिखे तो समझ जाना twill view है next weaving type है satin view, यह view one of four down के style से बुना जाता है अगर आपको कपड़े में dotted effect देनी हो तो इस view का use होता है satin view से बुना हुआ कपड़ा smooth रहता है और कुछ इस तरह से दिखता है next weaving type है diamond view, दोस्तो यह view style यूज करने से हमें diamond type की effect दिखती है इसलिए इस view को diamond view कहते है diamond view से बुना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह दिखता है अगला weaving type है herring bone view, यह herring bone view की pattern है friends यहाँ पर herring एक मचली का नाम है और इस मचली के bone structure जैसा ही इस view का V shape में structure है इसलिए इसे herring bone view कहते है और herring bone view से बुना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह continuously V shape pattern में दिखता है next weaving type है diaper view friends, diaper view herring bone view का ही advance पर जोने है क्योंकि यहाँ पर 2 herring bone view मिलके diaper view बनाते है continuously repeating geometric pattern के कारण इसका नाम diaper view बढ़ा है diaper view से बना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह दिखता है अब देखते है वेव it will दोस्तों, यह normally पानी में बनती लहर की तरह दिखता है और लहर को इंग्लिश में wave कहते है इसलिए इसका नाम वेव it will पड़ा है इस view से बना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह दिखता है next and last viewing type है honeycomb view friends यह view मधू मकी के चत्ते की तरह दिखता है इसलिए इसे honeycomb view कहते है और honeycomb view से बना हुआ कपड़ा कुछ इस तरह दिखता है friends इस वीडियो में मैंने सिर्फ 10 basic viewing types explain किये है अगर आप और viewing methods जानना चाते हो तो प्लेश्टोर पर से वोगट application डाउनलोड करके view patterns देख सकते हो जिसमें मैंने 30 से ज्यादा fancy view भी एड़ किये है and finally अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो subscribe, like and share करना ना भूले at last thanks for watching